नमस्कार दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज आप लोगों ने री एजुकेशन के टेलीग्राम ग्रुप पर छठा टेस्ट दिया जो कि हिंदी का था, और यह टेस्ट पूर्ण रूप से यूपीएसआई को समर्पित था, क्योंकि इसमें जो प्रश्न पूछे गए थे वह यूपीएसआई के एक शिफ्ट के जो 40 प्रश्न होते थे उसमें से 25 महत्वपूर्ण प्रश्न हमने उसमें से लिए थे और वही आपको दिया था। और अब हम उन 25 प्रश्नों की व्याख्या करेंगे जिससे इससे संबंधित यदि और प्रश्न पूछे जाते हैं तो आप उसको हल कर सकें। और वो दोस्त जो अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं उनसे मैं चाहूँगा कि नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप उस पर क्लिक करके जुड़ जाइए और प्रतिदिन शाम 4 बजे आप टेस्ट दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है कि अगरबत्ती की सुगंध से थकावट दूर हो गई, निम्न में से वाक्य में प्रयुक्त काल बताएं। ठीक है, इसमें कौन सा काल है? देखिए, सबसे पहले काल की बात करें तो काल कुल मिला के 3 प्रकार के होते हैं। एक होता है आपका वर्तमान काल, दूसरा होता है भूतकाल, तीसरा भविष्य काल। वर्तमान काल जो आपका होता है वो 5 प्रकार का होता है, ठीक। और जो भूतकाल होता है वो 6 प्रकार का होता है। लेकिन जो तीसरा भविष्य काल है, ठीक है, जिसे भविष्यत काल कहा जाता है, यह आपका 3 प्रकार का होता है, ठीक है। वर्तमान काल 5 प्रकार का, भूतकाल 6 प्रकार का और भविष्यत काल क्या होता है, 3 प्रकार का। याद रखना, ये भी पूछा जाता है, ठीक है। तो आपका जो प्रश्न है अगरबत्ती की सुगंध से थकावट दूर हो गई, ये क्या है? ये भूतकाल का है, ठीक है। वो भूत में कौन सा काल है? ये सामान्य भूतकाल है, ठीक है, सामान्य भूतकाल। हम कैसे पहचाने कि सामान्य भूतकाल है या पूर्ण भूतकाल है, ठीक है। इसके लिए सबसे आसान तरीका ये है कि जब भी प्रश्न में कोई ऐसा वाक्य दिया हो जिससे आपके समय का बोध ना हो रहा हो, ठीक है, ये पता ही नहीं चल रहा हो कि ये काल, ये मतलब ये जो कार्य है वो कब हुआ था, ठीक है। केवल इतना पता चल जाए कि ये कार्य पहले हो चुका, मतलब भूतकाल का ये कार्य है। जैसे अगरबत्ती की सुगंध से थकावट दूर हो गई, इससे केवल हमें ये अभी तक ये पता चल रहा है कि ये भूतकाल का, क्योंकि हो चुकी है, काम हो चुका है तो भूतकाल का है, वर्तमान भविष्य का हो नहीं सकता। अब हम भूतकाल में ढूंढेंगे तो भूतकाल का कौन सा है? भूतकाल में यदि कोई ऐसा कार्य है जो पूर्ण हो चुका है लेकिन उसके समय के बारे में हमें कोई ज्ञान नहीं है। जैसे मान लेते हैं कि मेरा कोई मित्र आया था सुबह सुबह और उसके सर में काफ़ी भारीपन था या उसे थकावट थी, और मैंने अगरबत्ती सुलगाई और वो मेरे कमरे में आके सो गया, मैं चला गया अपने जॉब पे। फिर वो मुझसे एक हफ्ते बाद मिला, ठीक है, जब मैं जॉब से लौट के आया तब तक वो जा चुका था, वो एक हफ्ते बाद मुझसे मिला, ठीक है।
और मुझसे कह रहा है कि अगरबत्ती की सुगंध से थकावट दूर हो गई, ठीक है, और ये बात मुझसे बोला तो मुझे याद नहीं था, ठीक है, ये कब की बात ये बोल रहा है, ठीक है। जब मुझे पता ही नहीं है कब की बात बोल रहा है तो ये उसको हम किस में ले जाएंगे, सामान्य भूतकाल में। जब समय के बारे में बिल्कुल ज्ञान ना हो तो सामान्य भूतकाल। तो पूर्ण भूतकाल क्या होता है, ठीक है, यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आपका क्या, तीसरा ऑप्शन पूर्ण भूतकाल, जब हमें समय का पूर्ण रूप से ज्ञान हो। जैसे भारत 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ, तो हमें ये पता चल गया ना कि भारत 15 अगस्त पास्ट की एक डेट है, उस पर आज़ाद हुआ था। जब ये हमें डेट पता जाए, समय जो है निर्धारित हो जाए तो पूर्ण भूतकाल होता है। जैसे वह पहले ही चला गया था, तो इस समय क्या है, इसमें हमारे दिमाग में एक समय है, ठीक है, एक समय हमारे दिमाग में स्थित है कि हाँ वो 5 तारीख के पहले, तो 5 तारीख मैं कहना नहीं चाह रहा हूँ, लेकिन मैं ये आपको बता रहा हूँ कि हाँ जब हमारी आपसे वार्तालाप हो रही तो मैं बता रहा हूँ कि हाँ वो पहले ही चला गया था, तो आप भी समझ रहे हैं कि वो 5 तारीख के पहले चला गया था, ठीक है, उसमें हमारे दिमाग में वो समय होता है। तो ये दोनों चीज़ें क्या हैं, ये पूर्ण भूतकाल में आ जाती है, ठीक है, ये दोनों चीज़ें पूर्ण भूतकाल में आ जाती है, ठीक है। और तीसरा क्या है, अपूर्ण भूतकाल। जैसे जब कोई काम हो रहा हो, ठीक है, जैसे सुरेश गीत गा रहा था, ठीक है, सुरेश गीत गा रहा था, ये पास्ट की बात है, था आ रहा है, तो इसमें काम जारी है रहा था, तो ये हो जाएगा अपूर्ण भूतकाल। और चौथा भूतकाल आपका होता है आसन्न भूतकाल। इसमें क्या होता है, कार्य जो होता है, कार्य की जो समाप्ति हो निकट भूत में हो, मतलब हमें उसका जो कार्य जो समाप्त हुआ है उसका असर हम पर अब भी हो, ठीक है। तो जैसे मैंने आम खाया है, ठीक है, मैं बैठा था, मेरा मित्र बैठा था, ठीक है, बाल्टी में आम रखा था, मैं एक आम बाल्टी से निकाला और उससे पूछा आम खाओगे, तो वो बोला कि नहीं, मैंने आम खाया है। तो वह अगर तुरंत आम खाया होगा तभी ये कहेगा कि यह शब्द बोलेगा कि मैंने आम खाया। अगर वो कल आम खाया था और आज मैं उससे पूछ रहा हूँ सामने बाल्टी में आम रख के कि आम खाओगे, तो वो बोलेगा कि हाँ मैं खाऊंगा, ठीक है। अगर अभी अभी खाया है तो बोलेगा नहीं मैं खा चुका हूँ, ठीक है, मैं खाया हूँ। तो जब कोई काम तुरंत हुआ हो चुका हो, कोई ऐसा कार्य जो तुरंत हो चुका हो, उसका असर अब भी हमारे ऊपर हो, ठीक है, तो वहाँ पे आपका हो जाएगा आसन्न भूतकाल, मतलब जो काम हुआ है उसका असर अब भी है, ठीक है। अगला आपका भूतकाल होता है संदिग्ध भूतकाल, ठीक है, संदिग्ध भूतकाल। संदिग्ध भूतकाल में क्या होता है कि इसमें संभावना प्रकट की जाती है, ठीक है, इसमें संभावना प्रकट, जैसे तू गया होगा, मुझे पक्का यकीन नहीं है, लेकिन मैं क्या हुआ, तू गया होगा, तो आप संभावना प्रकट कर रहे हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा संदिग्ध भूतकाल। तुमने गाया होगा, ठीक है, तुमने गाया होगा, तो मुझे पता नहीं, मैं संभावना केवल व्यक्त कर रहा हूँ, तो ये संदिग्ध भूतकाल हो गया। एक और हो गया हेतु हेतु मद भूतकाल, ठीक है। हेतु हेतु मद भूतकाल में क्या होता है, वहाँ क्या होता है कि इससे पता चलता है कि क्रिया भूतकाल में होने वाली थी, ठीक है। जैसे एक कार्य के बाद दूसरा कार्य, मतलब उसी पे डिपेंड हो, ठीक है, एक कार्य हो उसी पे दूसरा डिपेंड हो। जैसे यदि बारिश हुई होती तो भूखमरी ना आती, तो बारिश होना, अगर बारिश हुई होती तो उसके परिणाम स्वरूप ये तो अनाज पैदा होता, भूखमरी ना आती। तो यहाँ कौन सा काल है, हेतु हेतु मद भूतकाल। तो मैंने जो भूतकाल है उसके 6 प्रकार के बारे में बता दिया आपको। आप इसके बारे में अगर और पढ़ लीजिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन काल से हर परीक्षा में एक प्रश्न दो प्रश्न आता है। तो वर्तमान काल 5 प्रकार का, भूतकाल 6 प्रकार का, भविष्यत काल 3 प्रकार का, और उसके बाद भूतकाल के जो छः प्रकार उसके बारे में मैंने आपको बता दिया। अब अगला प्रश्न देखते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, कबीर जी की रचनाएं निम्न में से किस में संकलित हैं? तो कबीर जी की जो रचनाएं हैं, साखी, शब्द, रमैनी, ये 3 कबीर जी की रचनाएं हैं और इन तीनों को बीजक में क्या किया है, संकलित किया गया, ठीक है। हम अगला प्रश्न देखें। अगला प्रश्न हमारा है, लोहे के चने चबाना, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प इस मुहावरे का उचित अर्थ है, ठीक है। तो लोहे का चने चबाना का उचित अर्थ होता है बहुत कठिनाई का सामना करना, मतलब कठिनाई बहुत ज़्यादा है, ठीक। तो इसका आंसर हो जाएगा बहुत कठिनाई का सामना करना, लोहे के चने चबाना, ठीक है। दिए गए विकल्पों में अकुलाना का समानार्थी शब्द कौन है? अकुलाना, अकुलाना का समानार्थी होता है व्याकुल होना, ठीक है, व्याकुल होना। जैसे यदि एक कोई छोटा लड़का है, वो बाहर चला गया, बोला कि 6 बजे तक आ जाएंगे, लेकिन रात के 8 बज गए, 10 बज गए, नहीं आ रहा, तो माँ क्या बोलेगी? माँ यही कहेगी, क्या नाम है, जेरा बहुत अकुलात बा, ठीक है। अकुलात बा का मतलब ये हुई वो व्याकुल है अपने बच्चे को लेके, ठीक है। वो क्या कहती है, मतलब हमारा जेरा बहुत अकुलात बा, ओके बारे में पता करा, तो वो क्या है इस समय व्याकुल है, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा, माँ बहुत व्याकुल है अपने बच्चे को लेके, तो अकुलाना का क्या हो जाएगा, व्याकुल होना, ठीक है, इसका उत्तर जो है व्याकुल होना। अगला प्रश्न है, यह देखिए अरविंद से, यह देखिए अरविंद से शिशु वृंद कैसे सो रहे हैं, पंक्ति में अरविंद शब्द का आशय है, ठीक है। अरविंद शब्द का क्या आशय है? सबसे पहली बात यह कि इसमें अलंकार कौन सा है, इसमें जो अलंकार है वो उपमा अलंकार है। उपमा अलंकार जो है वो अर्थालंकार के भाग है। तो कहने का मतलब इसमें अर्थ के द्वारा क्या होगा, इसमें ये अलंकृत हो गया। तो अगर हम देखें तो इसमें क्या है, उपमा अलंकार है। और इसमें पूछा है कि अरविंद शब्द क्या है, तो अरविंद जो है, पढ़ें यह देखिए अरविंद से शिशुवृंद कैसे सो रहे हैं। सोने का काम कौन कर रहा है? शिशुवृंद। और किस प्रकार सो रहे हैं? अरविंद जैसे, ठीक है, अरविंद के समान, भौरे के समान, ठीक। एक मिनट माफ करना, यहाँ अरविंद का जो अर्थ है, अरविंद का अर्थ है आपका कमल, ठीक है। अरविंद का अर्थ क्या है? कमल। और बच्चों की तुलना किससे की जा रही है? शिशुवृंद। बच्चों की तुलना किससे की जा रही है? कमल से की जा रही है, ठीक है। तो जिसकी तुलना की जाती है उसे कहा जाता है उपमेय, ठीक है। जिसकी तुलना की जाती है उसे कहा जाता है उपमेय। जिससे तुलना की जाती है उसे कहा जाता है उपमान, ठीक है। जिससे तुलना की जाती है उसे कहा जाता है उपमान। और जो शब्द उस तुलना करने में भाग लेते हैं, ठीक है, उसे कहा जाता है वाचक शब्द, ठीक, वाचक शब्द कहा जाता है, ठीक है। और जो तुलना जिस उद्देश्य से की जाती है उसे कहा जाता है साधारण धर्म, ठीक है। तो इस प्रश्न में बच्चों की तुलना की जा रही, तो बच्चे जो शिशुवृंद है ये आपके क्या हो जाएंगे? ये आपके हो जाएंगे उपमेय। शिशुवृंद क्या हो गए? उपमेय। बच्चों से तुलना की जा रही, अरे कमल से की जा रही, तो अरविंद, अरविंद क्या हो गया आपका? उपमान, ठीक है। अरविंद क्या हो गया? उपमान। इसमें वाचक शब्द क्या है? से, ठीक है। वाचक शब्द क्या है? से। और जो इसका साधारण धर्म क्या होगा? साधारण धर्म होगा सोना, ठीक है, सोना, ये आपका हो जाएगा साधारण धर्म। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? अरविंद क्या है? अरविंद आपका उपमान है, ठीक है, अरविंद आपका उपमान है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, जहां शब्दों के अर्थ से चमत्कार स्पष्ट हो वहां माना जाता है। जहां शब्दों के अर्थ से चमत्कार उत्पन्न होता है वहां पे अर्थालंकार होता है। वहां पे कौन सा अलंकार होता है? अर्थालंकार। क्योंकि अलंकार तीन प्रकार के होते हैं, एक शब्दालंकार जहां शब्दों के द्वारा चमत्कार उत्पन्न होता है, अर्थालंकार जहां अर्थ के द्वारा चमत्कार उत्पन्न होता है, और तीसरा क्या होता है आपका उभयालंकार, जहां शब्द और अर्थ दोनों के आधार पर चमत्कार उत्पन्न होता है। तो ये आपका क्या हो गया? अर्थालंकार। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से पुल्लिंग शब्द को पहचानिए, ठीक है। यहाँ पुल्लिंग शब्द पूछ रहा है। पहली बात, चिड़िया क्या है? स्त्रीलिंग, ठीक है। चिड़िया क्या है आपका? स्त्रीलिंग। भुजा क्या है? भुजा भी आपका स्त्रीलिंग है, ठीक है। भुजा क्या है आपका? स्त्रीलिंग। जाति क्या है? ये भी स्त्रीलिंग। और कपड़ा क्या है? ये पुल्लिंग है, ठीक है। यहाँ आपका कपड़ा सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ आपका सही उत्तर हो जाएगा कपड़ा। देखिए सभी जो अंग होते हैं, ठीक है, अंग जो होते हैं उसमें लगभग सभी अंग पुल्लिंग होते हैं, लेकिन उसमें कुछ अपवाद हैं, ठीक है। उसमें क्या है? कुछ अपवाद हैं। जैसे अगर हम कोहनी लें, ठीक है, कोहनी क्या होता है आपका स्त्रीलिंग होता है, ठीक है। और कलाई क्या होता है, स्त्रीलिंग। ये सब क्या अपवाद। नाक स्त्रीलिंग होता है, आँख, जीभ, ढोढ़ी, ठीक है, ठोढ़ी, खाल, बाह, नस, हड्डी, इंद्रिय, काख, ये सब के सब क्या है, ये सब के सब स्त्रीलिंग है। जबकि आपका कान, मुंह, दांत, ओठ, पांव, हाथ, देखिए हाथ जब कहा जाएगा, ठीक है, हाथ जब कहा जाता है तो वो होता है पुल्लिंग, लेकिन जब बाह कहा जाए या भुजा कही जाए, ठीक है, तो हो जाता है आपका स्त्रीलिंग, ठीक है, क्योंकि ये अपवाद में आ जाएंगे। गाल, मस्तिष्क, तालु, बाल, अंगूठा, मुक्का, नाखून, नथना, गट्टा। देखिए गट्टा क्या है, गट्टा आपका पुल्लिंग है, लेकिन यहीं अगर कलाई कहा जाता है तो हो जाता है आपका स्त्रीलिंग। तो आप इन सबको याद रखना, क्योंकि यहाँ से प्रश्न उठेंगे, क्योंकि जितने भी अपवाद होते हैं वहाँ से प्रश्न जरूर उठाए जाते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि आप निसंकोच चले जाओ, इस वाक्य की त्रुटि सुधारने के लिए निम्न में से सही वाक्य छांटे। तो आप निसंकोच चले जाओ, तो इसमें थोड़ा ऐसा नहीं लग रहा कि बहुत रूच तरीके से कह रहा है। अगर आप इसको अच्छे से कहना चाहेंगे तो आपको ऐसे कहेंगे, आप निसंकोच चले जाइए, आदरपूर्वक आप कह रहे हैं, ठीक है। जब आप ये कह रहे हैं आप निसंकोच चले जाइए, तो आप सामने वालों को आदर भी दे रहे हैं, ठीक है। लेकिन आप ये शब्द जो है आप निसंकोच चले जाओ, तो ऐसे कहने का मतलब आप उसे डांट रहे हो। लेकिन आपको कभी भी किसी के ऊपर गुस्सा नहीं करना है, भगवान श्री राम की तरह मर्यादित रहना है। तो आप ये कहेंगे आप निसंकोच चले जाइए, ठीक है। लेकिन यदि आप रावण की तरह बोलोगे तो आप या तुम भी बोल सकते हो, तुम निसंकोच चले जाओ, तो ये हो जाएगा आपका गलत, ठीक है। इसका सही उत्तर हो जाएगा आप निसंकोच चले जाइए। हमारा अगला प्रश्न है कि निम्न में से बंधु शब्द का बहुवचन रूप कौन सा है। निम्न में से बंधु शब्द का बहुवचन रूप, इसका बहुवचन जो है आपका हो जाएगा बंधु का बंधु वर्ग, ठीक है, बंधु वर्ग, ठीक है। इसका सही उत्तर हो जाएगा बंधु वर्ग। जैसे पाठक का बहुवचन होता पाठक गण, आपका बहुवचन होता आप लोग, स्त्री का होता है स्त्री जन, अधिकारी का होता है अधिकारी वर्ग। आप ये भी याद रखना, ठीक है। तो बंधु का हो जाएगा बंधु वर्ग, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है निम्न में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है, ठीक है। ये कह रहा है कि कौन सा जोड़ा सही नहीं है। महादेवी वर्मा, की रचना यामा, ठीक है, ये आपका सही है। सुमित्रा नंदन पंत चिदम्बरा, ये भी आपका सही है। जयशंकर प्रसाद कंकाल, ये भी आपका सही है। मैत्रेयी पुष्पा आलोक पर्व, ये आपका गलत है, ठीक है, ये आपका क्या है, गलत है, क्योंकि जो आलोक पर्व है ये हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना, ठीक है, ये हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है आलोक पर्व, ठीक है। और यामा जो है महादेवी वर्मा की रचना है, और यामा के लिए महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, ठीक है। यामा के लिए महादेवी वर्मा को कौन सा पुरस्कार मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। अगला प्रश्न हम देखें तो हमारा अगला प्रश्न है कि मथुरा, आगरा, धौलपुर, ग्वालियर आदि क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सी बोली बोली जाती है? तो जहाँ पे आपको मथुरा और आगरा दिख जाए, ठीक है, मथुरा आगरा दिख जाए तो आप तुरंत ब्रज भाषा की तरफ जाइए, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण का जन्म स्थान कहाँ है? वही मथुरा में, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे ब्रज भाषा आपकी सही हो जाएगी, ठीक है। और बाकी जो शेष तीन बोलियां हैं उनके क्षेत्र ये नहीं है, ठीक है। आप अवधी पूर्वी उत्तर प्रदेश में बोली जाती है, ठीक है। अवधी अगर हम देखें तो अवधी पूर्वी उत्तर प्रदेश में बोली जाती है। बांगरू हरियाणा, ठीक है, बांगरू जो होती है ये हरियाणा में बोली जाती है। और खड़ी बोली होती है वो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बोली जाती है, ठीक है। लेकिन ब्रज भाषा आपका मथुरा, आगरा और धौलपुर, ग्वालियर इन क्षेत्रों में क्या बोली जाती है? आपकी बोली जाती है ब्रजभाषा, ठीक है। अवधी कहाँ बोली जाती है अभी मैंने बताया, पूर्वी उत्तर प्रदेश में, और खड़ी बोली पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, बांगरू हरियाणा में, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि दिए गए विकल्पों में से उन्नत शब्द क्या दर्शाता है? उन्नत, ठीक है, उन्नत क्या दर्शाता है? विशेषण है। उन्नत क्या है? उन्नत एक प्रकार का विशेषण है, ठीक है। उन्नत आपका क्या है? एक प्रकार का विशेषण है। जैसे राम उन्नत दशा में है, ठीक है, तो उन्नत क्या बता रहा है? राम की विशेषता बता रहा कि उसकी जो दशा है उन्नत तरीके की, ठीक है, राम की दशा क्या उन्नत है, तो विशेष राम क्या हो जाएगा? विशेष, और उन्नत क्या होगा? विशेषण हो जाएगा, ठीक है। अगर पराविशेषण, जब विशेषण की विशेषता बताई जाती है तो आपका क्या हो जाता है? पराविशेषण हो जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि दिए गए विकल्पों में से भाल का समानार्थी शब्द कौन सा है? भाल का समानार्थी शब्द आपका होता है मस्तक, ठीक है। भाल का क्या होता है? मस्तक, ठीक। अगला प्रश्न है कि दिए गए विकल्पों में से विकीर्ण शब्द का विपरीतार्थक शब्द कौन सा है? तो विकीर्ण का जो विपरीत शब्द है वो एकत्र है, ठीक है। विकीर्ण का क्या होता है? एकत्र, ठीक है, एकत्र होता है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से शुद्ध वाक्य पहचानिए। पहला वाक्य, वाह कितना घृणित दृश्य है, तो ये शब्द गलत, ये वाक्य क्या है, गलत। क्यों? जैसे अभी आपने न्यूज में देखा गंगा में लाशें तैर रही थी, ठीक है, गंगा नदी में आप लाशें तैर रही थी, तो क्या उन लाशों को देखकर, वो सड़ रही हैं लाशें, सड़ती लाशों को देखकर आप कहेंगे वाह कितना घृणित दृश्य है? ये गलत। आप जब ऐसी चीज़ें देखेंगे जो घृणा के लायक है, आप कहेंगे छी कितना घृणित दृश्य है, ठीक है। आप देखना नहीं पसंद करेंगे, आप छी कहेंगे, ठीक है। तो आपका यहाँ उत्तर कौन सा सही हुआ, ये, ठीक है। तो छी कितना घृणित दृश्य है, वाह आप किसी भी आशा में किसी भी तरीके से नहीं कहे। वाह वहाँ कहा जाता है जहाँ कोई अच्छा चीज़ होता है, वाह कितना मनोरम दृश्य है, ठीक है, ये आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हनुमान की पूंछ में लग न पाई आग, लंका सगरी जल गई गए निशाचर भाग। यहाँ कौन सा अलंकार है? यहाँ पे अतिशयोक्ति अलंकार है, मतलब बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा गया, जितना मतलब सोचा ना जाए, ठीक है। पूरी लंका अगर जल जाए और हनुमान जी की पूंछ में आग ना लगे तो ये क्या है, एक अतिशयोक्ति है। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा अतिशयोक्ति अलंकार, ठीक है, ये हो जाएगा आपका अतिशयोक्ति अलंकार। अगला प्रश्न हमारा है कि चिर जियो जोरी जुरे क्यों न स्नेह गंभीर, ठीक है, चिर जियो जोरी जुरे क्यों न स्नेह गंभीर, को घट में वृषभानुजा वे हलधर के वीर। यहाँ पे कौन सा अलंकार प्रयोग हुआ है? यहाँ पे आपका श्लेष अलंकार प्रयोग हुआ, ठीक है। यहाँ पे आपका कौन सा अलंकार प्रयोग हुआ है? श्लेष अलंकार, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जब आप बात करते हैं वृष की, वृष का जो अर्थ होता है वो होता है, हाँ, वृष का अर्थ होता है, एक अर्थ होता है राधा, ठीक है, वृष का एक अर्थ होता है राधा और दूसरा अर्थ होता है गाय, ठीक है। एक अर्थ हो जाता है आपका राधा, एक हो जाता है गाय, और दूसरा क्या नाम है, हलधर, ठीक है। दूसरा क्या इसमें है शब्द हलधर। हलधर का एक अर्थ होता है बैल, दूसरा होता है बलराम, ठीक है। तो एक ही शब्द में दो दो अर्थ चिपके हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ कौन सा अलंकार हो जाएगा? जब एक ही में दो दो चिपके होते हैं वहां पे आपका हो जाता है श्लेष अलंकार। और श्लेष अलंकार जो है वो किसका भाग है? वो शब्दालंकार का भाग है, ठीक है। शब्दालंकार के भाग है, जैसे आपका हो जाता है शब्दालंकार में अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार, श्लेष अलंकार, वक्रोक्ति अलंकार, ये सब क्या है? ये सब के सब क्या है? शब्दालंकार के भाग है। पुनरोक्ति अलंकार, ठीक है। और अर्थालंकार के अगर देखेंगे तो उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, ठीक है, और हो जाएगा आपका विनियोक्ति अलंकार, ठीक है। ये सब के सब क्या हैं? ये सब के सब आपके अर्थालंकार के भाग हैं। अगला प्रश्न अगर हम देखें तो हमारा अगला प्रश्न है, साकेत महाकाव्य पर कवि मैथिली शरण गुप्त को कौन सी परितोषिक प्राप्त हुई? तो साकेत महाकाव्य जो कि लक्ष्मण की पत्नी उर्मिला के बारे में लिखा गया है, इस पर उनको मंगला प्रसाद की परितोष प्राप्त हुई, ठीक है, परितोषिक प्राप्त की उन्होंने, उनको दिया गया। आज हर कोई मानसिक रूप से बीमार दिखता है, इस वाक्य में हर कोई किस प्रकार का शब्द है? तो हर कोई हमेशा एक वचन को दिखाता, ठीक है, हर कोई क्या था, सदैव एक वचन को दिखाता, ठीक है, तो हर कोई क्या होगा, सदैव एक वचन। गांधी को राष्ट्रपिता कहा जाता है, वाक्य में संज्ञा किस से किस रूप में परिवर्तित हुई? तो गांधी को राष्ट्रपिता कहा जाता है, गांधी क्या थे, एक व्यक्ति थे, और जब राष्ट्रपिता उनको कहा जाएगा तो एक भाव है, ठीक है, वो पूरे राष्ट्र के पिता नहीं है, वो एक भाव है, तो व्यक्तिवाचक से भाववाचक में परिवर्तन हो गया, ठीक है। तो आप देख रहे होंगे कि प्रश्न बहुत ज़्यादा यूपीएसआई में टफ प्रश्न नहीं पूछे गए, कुल 40 प्रश्न पूछे गए थे, 40 में से जो अच्छे प्रश्न थे 25, उनको ही केवल मैंने लिया है, ठीक है। आप उनको भी देख रहे होंगे, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। यदि आप अच्छे से पढ़ाई कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, तो आप हिंदी में 40 में से 35 नंबर लाना, 35 क्वेश्चन सॉल्व करना आपके लिए बहुत कठिन नहीं है, आप आसानी से उसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हम देखें कि निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द को पहचानिए। जुर्राब, ठीक है, जुर्राब क्या है, स्त्रीलिंग, पहला ही ऑप्शन हमारा सही है। घाघरा, पजामा और कसीदाकार क्या है, ये पुल्लिंग है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से धूर्त शब्द से संबंधित मुहावरा पहचानिए। धूर्त, धूर्त का अर्थ होता है रंगा सियार, ठीक है, आप समझ ना पाए कि क्या चीज़ है, ठीक है, आपको पहले दिखाई पड़ेगा बहुत ही नॉर्मल व्यक्ति है, लेकिन वो क्या होगा, वो बातों को, अपनी ही बातों को रखेगा वो, ठीक है, मानेगा नहीं, ठीक है, तो हो जाएगा धूर्त का हो जाएगा रंगा सियार। महादेवी वर्मा को नीरजा के लिए कौन सा पुरस्कार दिया गया? महादेवी वर्मा को यामा एक रचना थी, उसके लिए उनको दिया गया था ज्ञानपीठ पुरस्कार, ठीक है, लेकिन नीरजा के लिए उनको दिया गया सक्सेरिया पुरस्कार, ठीक है, उनको नीरजा के लिए दिया गया था सक्सेरिया पुरस्कार, ठीक है, ये भी याद रखना, ठीक है। अगला प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से प्रतिक्रिया का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो प्रतिक्रिया का पर्यायवाची शब्द हो गया प्रत्युत्तर, ठीक है, प्रत्युत्तर प्रतिक्रिया का पर्यायवाची शब्द है। अगला प्रश्न है, मेरी बहन उच्च शिक्षा डॉट डॉट ऑस्ट्रेलिया जा रही है, तो यहाँ हो जाएगा उच्च शिक्षा के लिए, ठीक है, उच्च शिक्षा के लिए ऑस्ट्रेलिया, जैसे कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान के लिए, तो यहाँ पे संप्रदान है, ठीक है।
संप्रदान के लिए मतलब शिक्षा के लिए, मेरी बहन उच्च शिक्षा के लिए ऑस्ट्रेलिया जा रही, तो शिक्षा के लिए सही हो जाएगा। और इस प्रकार 25 क्वेश्चन सही हो जाएंगे। यह टेस्ट यूपीएसआई के पेपर पर आधारित था कि आप इस प्रकार के टेस्ट हफ्ते में एक चाहिए तो अगर हाँ कहोगे तो आपको मिलता रहेगा, नहीं कहोगे तो हम बंद करेंगे। लेकिन मुझे उम्मीद है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हाँ बोले होंगे। तो आपका वीकली शनिवार को आपका हिंदी का टेस्ट होता रहेगा। इस प्रकार एग्जाम के पहले हम करीब करीब 15-20 टेस्ट करा ले जाएंगे हिंदी के, जिससे आपके यूपीएसआई में हिंदी में आपके 40 प्रश्न में से कोशिश ही रहेगी आपके 40 के 40 सही हो जाएं, ठीक है। ये जो व्याख्या है आप इन व्याख्या को ज़रूर देखा करिए, ठीक है। और भी जितने टेस्ट हुए हैं सबकी व्याख्या मैंने की है। टेलीग्राम पे पहला एक ऐसा चैनल है ReEducation IAS academy जो टाइम पे टेस्ट कराता है, ठीक शाम 4 बजे, और ठीक टेस्ट के तुरंत बाद वहाँ पे आपको वीडियो सोल्यूशन मिल जाता है, जिससे आपको अगर यदि वहाँ उस एरिया से प्रश्न उठाए गए हैं, कुछ प्रश्न छूटे भी हों तो डिस्क्रिप्शन में सबके सब कवर हो जाते हैं, ठीक है। तो आप प्रतिदिन टेस्ट देने आया करिए और अपने दोस्तों में ये वीडियो शेयर कीजिए, ठीक है। उनको बताइए कि एक री एजुकेशन नाम का चैनल भी है और जिस पे आपको सभी विषय बिल्कुल मुफ्त उपलब्ध हैं, ठीक है। और आप आइए, पढ़िए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, जो अच्छा ना लगे उसे भी कमेंट करके बताइए, हम आपकी सेवा में तत्पर हैं। और इसी के साथ ये ख़त्म हो गया। और ये देखिए अब हमारे चैनल पे करंट अफेयर भी शुरू कर दिया गया है, ठीक है। ये तो पहला वीडियो था जिसमें ये बताया गया करंट अफेयर आपको कैसे पढ़ना चाहिए और कुछ जो ज्वलंत मुद्दे हैं, ये चीन की जनसंख्या नीति अभी चेंज किया है, ठीक है, और विस्टा प्रोजेक्ट क्या है जो अभी क्या नाम है दिल्ली में बन रहा है, और भी ऐसी जितने भी करंट अफेयर के अच्छे मैटर है जो प्री और मेंस परीक्षा को लेकर काफ़ी उपयोगी हैं, उस पर आपको वीकली चर्चा की जाएगी। तो आप करंट अफेयर भी यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी टेस्ट दे रहे हैं, पॉलिटी पूरी ख़त्म हो गई पढ़ा के, ठीक है, इकोनॉमी चल रही है। तो आपको री एजुकेशन एकेडमी पे आपको सब कुछ मिलेगा, तो आप आइए ज्वाइन कीजिए। और आज इसी पे इस लेक्चर को बंद करते हैं। जय हिंद, जय भारत।